हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम DFT की नेक्स्ट प्रॉपर्टी complex conjugate. ये प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस प्रॉपर्टी का फ़ायदा ये है कि इस प्रॉपर्टी की वजह से हमें आधे ही ट्रांसफॉर्म फाइंड करने पड़ते हैं। देखो ये प्रॉपर्टी क्या कहती है, इस प्रॉपर्टी को ध्यान से देखना, ठीक है। इस प्रॉपर्टी से ज़्यादातर क्वेश्चन होते हैं। अगर हमारे पास एक एक्स एन सिग्नल है जो कि डिस्क्रीट और पीरियोडिक है, एक्स एन सिग्नल लिया हमने डिस्क्रीट पीरियडिक, इसका DFT अगर हमें मालूम है, इसका जो DFT है मान लो कैपिटल एक्स ऑफ के, ठीक है, capital X of K. Then ये क्या कहते कहते हैं प्रॉपर्टी, अगर हम टाइम डोमेन में complex conjugate लेते हैं सिग्नल का, और इस सिग्नल का मैं complex conjugate लूँ, complex conjugate ली तो स्टार से रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसके DFT में क्या चेंज आएगा, तो इसके DFT में जो चेंज आता है वो क्या होता है, एक्स ऑफ क्या होता है, इसमें भी complex conjugate हो जाता है, ठीक है। लिखते हैं कैसे, इसका भी complex conjugate हो जाएगा और यहाँ पे लिखेंगे एन माइनस के, या माइनस के भी लिखते हैं तो कोई बात नहीं, ठीक है, क्योंकि एक पीरियड ऐड करा, पीरियड ऐड करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो पीरियड पीरियोडिक तो पहले से ही है, ठीक है। तो इस देखो ये प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आनी ही चाहिए। ये प्रॉपर्टी आती है तो हमारा काम आधा ही रह जाता है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी क्या कह रही है, ध्यान से देखें एक बार। एक्स एन सिग्नल है, उसका एक्स के पता है। अगर हम इस सिग्नल का complex conjugate ले लें, complex conjugate सबको लेना आता है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, एक्स ऑफ के का भी क्या हो जाएगा, complex conjugate लेंगे, ठीक है, और यहाँ पे क्या कर देंगे एन माइनस के। अब यहाँ पे एक, एक चीज़ और, अगर एक्स एन इक्वल है, अगर सिग्नल इक्वल सॉरी रियल है, सॉरी एक्स एन जो अगर वो रियल सिग्नल है, रियल सिग्नल का तो क्या complex conjugate लो, वो तो सेम ही आता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक नोट बना के लिख लो, यहाँ पे एक छोटा सा नोट, नोट, तो यहाँ पे देखो क्या होगा, अगर if X N is real, X N is real, ठीक है, तब क्या होगा, एक्स एन और एक्स, एक्स एन स्टार तो इक्वल होने चाहिए फिर, ठीक है। तब क्या होगा, एक्स एन जो होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, उससे complex conjugate के, ठीक है, उससे रियल नंबर के कॉम्प्लेक्स, उससे तो रियल नंबर पर तो conjugate लेने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अगर ये दोनों सिग्नल इक्वल है, ठीक है, अगर ये दोनों इक्वल हैं तो ये भी इक्वल होने चाहिए, ठीक है। तो हम कह सकते हैं एक्स ऑफ के जो होगा वो किसके इक्वल आएगा, X of star N minus K, ठीक है। इसी प्रॉपर्टी को यूज करके हम एग्जाम्पल करेंगे। यहाँ पे देखो बहुत ही आसानी तरीके से, ठीक है। देखो अगर एक्स एन इक्वल होता तो एक्स ये दोनों भी क्या आंसर इक्वल आते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो एक्स एन दे रखा और एक्स के देखा है, four point T F T again X star की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ऊपर से प्रॉपर्टी देख सकते हैं अगेन, तो क्या होगा यहाँ पे एक्स एन इसकी आंसर पूछा हमसे, ठीक है। तो प्रॉपर्टी हमें पता ही है, तो प्रॉपर्टी क्या कहती है, इसके स्टार की जो वैल्यू है कितनी हो जाएगी, प्रॉपर्टी इसका DFT जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, X capital X star N minus K, ठीक है। यहाँ पे देखो एक्स एन क्या है, रियल, इसके अंदर कोई भी जे वाला टर्म तो है नहीं, अगर जे नहीं है तो एक्स एन जो होगा एक्स एन स्टार के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो हमसे DFT पूछा गया एक्स एन स्टार का, यानी हमें पहले से ही पता है कि एक्स के जो होंगे वो इक्वल होगा X star N minus K के। क्यों? क्योंकि एक्स एन क्या है, तो लिख सकते हैं एक्स एन जो वो कैसा है, रियल, ठीक है। अगर रियल है तो निकाल सकते हैं वैल्यू। कैसे निकालेंगे ध्यान से देखते आना, ठीक है, एक एक करके वैल्यू। देखो निकालने का तरीके बहुत आसान है। ये है एक्स ऑफ जीरो, ये X of one, X of two, X of three, ठीक है, ऐसे ही होते हैं ये। अलग कलर ले लेता हूँ। ये है एक्स ऑफ जीरो, ये है एक्स ऑफ वन, ये है एक्स ऑफ टू और ये है एक्स ऑफ थ्री, ठीक है। इस प्रॉपर्टी के हिसाब से यहाँ से ध्यान से देखो, इस प्रॉपर्टी के हिसाब से जो अगर मैं कैपिटल एन तो फोर है, अगर मैं इसमें जीरो की वैल्यू निकालता हूँ, ठीक है, के इक्वल्स टू जीरो रखो तो वो किसके बराबर आएगा, तो वो इक्वल आएगा फोर माइनस जीरो, यानी एक्स ऑफ जीरो जो आएगा वो किसके इक्वल आएगा, फोर के, ठीक है। यहाँ पे फोर है नहीं, अगर हमसे फोर पूछा गया होता, ठीक है, अब अगर हमसे पूछा गया था एक्स ऑफ फोर की वैल्यू कितनी होगी, तो वो एक्स ऑफ जीरो के complex conjugate के बराबर, ठीक है।
यहाँ पे कंफ्यूज नहीं हो जाना कि एक्स ऑफ फोर कैसे निकलेगा, दोनों तरफ complex conjugate ले लो, ठीक है। तो वो कि, किसके इक्वल हो जाता, एक्स ऑफ फोर जो हो जाता वो किसके इक्वल हो जाता, एक्स ऑफ जीरो के complex conjugate के बराबर हो जाता, ठीक है। जब complex conjugate हटा, हटाना होता है तो दोनों तरफ complex conjugate ले लेते हैं, ठीक है। अगर किसी नंबर का, किसी कॉम्प्लेक्स नंबर का दो बार complex conjugate लेते हैं तो वो वही आ जाता है लौट के, ठीक है, ठीक है। मैंने इसलिए दिखाने के लिए लिखा। अब ऐसे ही देखो इस फॉर्मूले में वैल्यू रख रख के निकाल सकते हैं। जीरो लगाए, पहले के इक्वल्स टू जीरो लगाया था, अब लगाओ वन, तो हमें ऐसे ही मिलेगा, ठीक है। सोल्व करते चलो, देखो मैं मन मन में ही सोल्व कर रहा हूँ। यहाँ वन लगाया तो यहाँ पे फोर माइनस वन, क्योंकि कैपिटल एन तो फोर, फोर माइनस वन थ्री, ठीक है। यानी यहाँ पे ध्यान से तुम देख रहे हो एक्स ऑफ थ्री जो है अगर हमें नहीं निकालना था तो वन पहले हम निकाल चुके होते तो वो एक्स, सॉरी यहाँ पे इस स्टार को हटा दो, ठीक है। अगेन स्टार ले लो वन पे, क्योंकि थ्री निकाल ले ना, जिसे निकाल लें और जो पहले से ही पता उसका ही तो complex conjugate लोगे। ऐसे टू लग, टू लोगे तो यहाँ पे भी टू लगाओगे, वहाँ पे फोर माइनस टू, यानी टू तो बराबर ही रहने वाला है, ठीक है, वो तो कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। टू का क्या करना है। तो यहाँ से एक बात क्लियर हो गई, यहाँ से ध्यान से देखो, अगर हमारा सिग्नल एक्स एन था तो ये भी इक्वल आने चाहिए थे, देखो आ भी रहे, इसमें कोई बात तो है नहीं ऐसी, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे देखो वैल्यू आ चुकी है, एक्स ऑफ जीरो हमें नहीं चाहिए, ठीक है। एक्स ऑफ फोर अगर मुझे निकालना होता, मान लो फोर एक्स ऑफ फोर ने एक्स ऑफ थ्री हमें यहाँ थ्री, थ्री निकालना होता तो वो किसके इक्वल आ जाता, एक्स ऑफ थ्री अगर हमें निकालना होता तो किसके इक्वल आता, एक्स ऑफ वन के complex conjugate के। एक्स ऑफ वन कहाँ पर है, ये रहा, इसका complex conjugate ले लो जल्दी से, minus two plus two J का complex conjugate कितना आ जाएगा, complex conjugate सबको लेना आता है, ठीक है। complex conjugate कैसे लेते हैं, जो भी जे से पहले का साइन है, जो भी जे से पहले का साइन है उसका अपोजिट कर दो, यहाँ पे पॉजिटिव है तो नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। केवल जे वाले टर्म के, और किसी को नहीं छूना, ये रियल पार्ट जो पहला वाला उसको मत छू, उसका साइन चेंज नहीं करना है, केवल इमेजिनरी वाले पार्ट का। जे को माइनस जे कर देंगे तो हो जाएगा ये minus two minus two J, ठीक है। इस टाइप से, इस टाइप से निकालते हैं, ठीक है। अगर एक्स ऑफ थ्री पूछा गया होता।
तो यहाँ से देखो एक शॉर्टकट भी बन सकता है, अगर शॉर्टकट में निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, शॉर्टकट में निकाल के दिखाता हूँ, ठीक है। मतलब शॉर्टकट नहीं है, एक तरह से तरीका। तो पहले वाले एलिमेंट का तो टेन का complex conjugate लेंगे तो वो तो टेन ही रहेगा, ठीक है। इस वाली चीज़ को एक बार नीचे उतार के दिखा देता हूँ एक बार और, ठीक है। ये तो तरीके से निकालना, अब देखो डायरेक्ट कैसे निकालते हैं, बस वो सिखा रहा हूँ मैं। दूसरा तरीका, एक्स एन दे रखा हमें वन टू थ्री फोर, इसका DFT हमें मालूम है कितना है, एक्स ऑफ के बराबर टेन टेन क्या था, minus two plus two J minus two minus two minus two J minus two plus two J negative two negative two minus two J. अब देखो यहाँ पर शॉर्टकट कैसे निकालना है, ठीक है। अगर हमसे पूछा जा रहा है complex conjugate ऑफ इस, अगर हमसे पूछा जा रहा है इसका DFT निकाल कर दिखाओ, तो कैसे निकालते हैं, शॉर्टकट समझो, ठीक है। यानी हम निकालने इस वैल्यू को, यहाँ पे ध्यान समझो, तो जो एक्स ऑफ जीरो है उसका complex conjugate लो, टेन का तो टेन ही रहेगा, ठीक है। अब फाइंड करनी है तो मैं एन बाई टू पोजिशन, जैसे बिल्कुल रिवर्सल में करते थे, क्योंकि माइनस के आ रहा है तो रिवर्सल की तरफ जाना, ठीक है। तो एन बाई टू पोजिशन यानी फोर है एन की जगह, तो एन, एन की जगह अगर फोर है तो एन बाई टू कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। तो टू पोजिशन तो ये आ गई, एन बाई टू पोजिशन ये आ गई, एन बाई टू पोजिशन, ठीक है। इसको एक तरीके से मिरर मानना है, मिरर मान लिया, लेकिन टाइम रिवर्सल में क्या करते थे हम, एलिमेंट्स को बस इंटरचेंज कर देते थे। यहाँ पे इंटरचेंज नहीं करना, इंटरचेंज नहीं करेंगे तो उसके साथ क्या करना है, complex conjugate लेना, ठीक है। तो इन दोनों को रिप्लेस तो करना ही है, साथ में इसका complex conjugate भी लेना है एक दूसरे का, ठीक है। ये फर्क है टाइम रिवर्सल और इसमें। तो ये minus two minus two J minus two plus two J की जगह आएगा, लेकिन उसका complex conjugate के साथ। तो इसका complex conjugate ले लेते हैं, तो इसका complex conjugate लो जल्दी से, तो इसका इसका complex conjugate हो जाएगा minus two plus two J, ठीक है। माइनस टू का तो का तो माइनस टू ही रहेगा क्योंकि वो रियल है। अब इसका लो, ठीक है, तो इसका हो जाएगा माइनस टू माइनस टू। अब दोनों को मिला के देखो क्या इक्वल है, क्या हमारी जो प्रॉपर्टी थी वो रियल वाला मैंने नोट्स लिखवाया था, क्या वो इक्वल है? बिल्कुल बिल्कुल सेम रहे, ठीक है, लेकिन हमेशा इक्वल नहीं होंगे, ध्यान रखें, ठीक है। ये इसलिए बताया मैंने, ठीक। आगे जैसे क्वेश्चन करेंगे ना वहाँ पे देखो यही इसी तरीके से मैं निकाल के दिखाऊंगा।
आई होप आप लोगों को ये प्रॉपर्टी समझ आई होगी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ठीक है। इससे आधा ही हमें काम करना पड़ता है। जब जब आगे पढ़ेंगे, जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है, प्रॉपर्टी के बाद, वहाँ पे देखो इस, इससे रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे।